Hello students, स्टूडेंट तो अभी हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 47 को। और स्टूडेंट ये क्वेश्चन कह रहा है आपको दो CAPACITOR दिए गए हैं। पहला जो CAPACITOR है उसका कैपेसिटेंस 5 माइक्रोफाराड है और इसका वोल्टेज है 24 वोल्ट, ये आपको दिया हुआ है। दूसरा CAPACITOR का भी कैपेसिटेंस और इसका वोल्टेज आपको दिया हुआ है। ओके, तो क्वेश्चन के पहले पार्ट में पूछ रहा है, डायरेक्टली इसे मैंने सॉल्व कर दिया ऑलरेडी, फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन था पहला पार्ट, कि दोनों भाई CAPACITOR का अलग अलग कितना एनर्जी होगा। तो एनर्जी का formula half C V square से आप समझ सकते हैं, सी वन we one सारा का वैल्यू पुट किए अकॉर्डिंगली, तो ये फाइनल आंसर हो गया। चलिए ठीक है, बी पार्ट इसका इंपॉर्टेंट है, वो थोड़ा सा हम लोगों को समझना है। देखिए इसका क्वेश्चन का बी पार्ट कह रहा है the positive plate of the first capacitor is now connected to the negative plate of the second and vice versa. पहले वाले CAPACITOR का जो पॉजिटिव प्लेट है उसको हम दूसरे वाले CAPACITOR के नेगेटिव प्लेट से जोड़ देते हैं एंड वाइस वर्सा, मतलब इसका नेगेटिव वाइस वर्सा करने का मतलब और इसका नेगेटिव प्लेट इसका पॉजिटिव प्लेट से। क्लियर है। तो क्वेश्चन आगे कह रहा है find the new charges on the capacitors. तो उसके बाद दोनों CAPACITOR पे टोटल कितना चार्ज आ जाएगा, न्यू चार्जेस क्या होगा, अलग अलग दोनों CAPACITOR पे बताना है। समझिएगा कैसे सोचेंगे भाई, कैसे सोचेंगे तो ये तो पक्का बात है क्या क्या फेनोमेना होगा। यहाँ पर एक बात तो क्लियर है कि भाई एक CAPACITOR का जो पोटेंशियल है वो ज़्यादा है, इसका वोल्टेज ज़्यादा है 24 वोल्ट पे है और इसका वोल्टेज है 12 वोल्ट, ये हायर पोटेंशियल पे, ये लोअर पोटेंशियल पे। तो आप एनी हो जैसे भी, जैसे ही ये दोनों CAPACITOR को कनेक्ट कीजिएगा तो पक्का बात है कि चार्ज फ्लो होना शुरू होगा, हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की ओर चार्ज फ्लो होना शुरू होगा, इस CAPACITOR से इस CAPACITOR की ओर, ऐसा होगा फिनोमेना। ठीक है, तब तक फ्लो करेगा जब तक कि पोटेंशियल सेम ना हो जाए। तो एक क्लू तो यहाँ से ये मिल रहा है भाई कि पोटेंशियल तब तक फ्लो करेगा जब तक पोटेंशियल सेम नहीं हो जाए, मतलब फाइनली दोनों का पोटेंशियल हम सेम करेंगे। हम लोगों को फाइनली निकालना है, कनेक्ट करने के बाद चार्ज दोनों पे अलग अलग कितना है उसके लिए सोच रहे हैं। तो एक क्लू ये है कि दोनों का पोटेंशियल ओवरऑल फाइनली सेम हो जाएगा, एक क्लू ये है। दूसरा क्लू क्या है कि ऑब्वियसली कंजर्वेशन ऑफ चार्ज से दोनों को कनेक्ट करने के बाद आपका शुरू में जितना चार्ज होगा बाद में भी फाइनली रिडिस्ट्रीब्यूशन के बाद भी चार्ज उतना सेम होना चाहिए। तो वहाँ से कुछ इक्वेशन वगैरह मिलेगा, तो इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो वहाँ से मेरा चार्ज का वैल्यू निकलेगा। यहाँ पर एक बात और भी क्लियर है कि ये सारा प्रोसेस में हम लोगों को शुरू में इस पर कितना चार्ज है और इस पर कितना चार्ज है ये भी यूज होगा। तो इतना पहले आपको दिमाग में सोच लेना है, कहने का ये मतलब है। तो हम लोग प्रोसीड करते हैं क्वेश्चन का बी पार्ट समझिएगा। देखिए बी पार्ट में तो एक बात क्लियर हो गया कि भाई हम लोगों को अलग अलग इसका देख लेते हैं कि शुरू में कितना चार्ज है, शुरू में कितना चार्ज है। तो देखिए मान लेते हैं अगर इस पर Q1 charge है तो हम Q1 को निकाल लें। Q1 क्या होगा, simply C one V one, Q equals to C one V one. C one है ये फाइव इंटू ट्वेंटी फोर, ध्यान दीजिएगा ये माइक्रोफाराड में है तो ये इतना मेरा माइक्रोकुलम में निकलेगा, ये हो जाएगा चार पच्चीस बीस पाँच तीन बारह, वन ट्वेंटी माइक्रोकुलम। क्लियर है, इस पे चार्ज है वन ट्वेंटी माइक्रोकुलम। ठीक है, और दूसरे वाले पे देख लेते हैं इस पे कितना चार्ज है शुरू में, तो इस पे चार्ज है देखिए C two V two, Q two equals to हो गया सी टू we to, ये हो गया सिक्स इंटू ट्वेल्व मतलब सेवेंटी टू माइक्रोकुलम।
क्लियर है। अब चूंकि क्वेश्चन में कह रहा है भाई कि पॉजिटिव प्लेट को हम नेगेटिव प्लेट से जोड़ते हैं लाइक दिस, मतलब कि अगेन थोड़ा सा हम लोग को इसको और थोड़े से माइक्रोस्कोपिक लेवल पे बात करना होगा। इस पे चार्ज है 120 माइक्रोकूलम, इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ है भाई एक CAPACITOR है तो इसका एक पॉजिटिव प्लेट होगा, एक नेगेटिव प्लेट होगा। इसका मतलब ये हुआ 120 माइक्रोकूलम का मतलब है कि इसके एक प्लेट पे जो पॉजिटिव प्लेट होगा उस पे होगा 120 माइक्रोकूलम का चार्ज होगा, क्लियर है। और दूसरा जो प्लेट है जो कि नेगेटिव प्लेट होगा इस पर होगा माइनस वन ट्वेंटी माइक्रोकूलम का चार्ज होगा, क्लियर बात है। एग्जैक्टली उसी तरह इस CAPACITOR पे चार्ज 72 माइक्रोकूलम आया, इसका ये मतलब है कि इसका जो पॉजिटिव प्लेट होगा इस पे चार्ज होगा प्लस 72 माइक्रोकूलम, क्लियर है। और इसका नेगेटिव प्लेट पे कितना चार्ज होगा, माइनस 72 माइक्रोकूलम। चलिए अब सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि भाई इसके पॉजिटिव प्लेट को हम इसके नेगेटिव प्लेट से जोड़ दिए, इसके पॉजिटिव प्लेट को इसके नेगेटिव प्लेट से जोड़ते हैं। चलिए ठीक है, ये हम पहला वाला CAPACITOR दिखा दिए, ठीक है, ये दूसरा वाला CAPACITOR दिखा दिए, ओके। चलिए ठीक है, ये इसका पॉजिटिव प्लेट है, पॉजिटिव प्लेट है, ये इसका नेगेटिव प्लेट है, ठीक है, और ये इसका नेगेटिव प्लेट है, पॉजिटिव प्लेट को नेगेटिव प्लेट से जोड़ दिए और इसका नेगेटिव प्लेट को इसके पॉजिटिव प्लेट से जोड़ दिए, क्लियर है। यहाँ पे चार्ज है भाई प्लस वन ट्वेंटी माइक्रोकूलम, ठीक है, और ये है माइनस वन ट्वेंटी माइक्रोकूलम, ठीक है, और ये इसका नेगेटिव प्लेट है तो इस पे चार्ज कितना, minus seventy two, minus seventy two microcoulomb, और ये है प्लस सेवेंटी टू माइक्रोकूलम, जोड़ दिया। चलिए ठीक है, आपने जैसे ही इसको कनेक्ट किया भाई इनिशियली, अब ध्यान दीजिएगा ये इनिशियली आपने जस्ट कनेक्ट किया at T equals to zero पे आपने इसको कनेक्ट किया। जिस समय आपने कनेक्ट किया तो इस पर टोटल चार्ज कितना, ध्यान दीजिएगा ये जो है ये दोनों आइसोलेटेड प्लेट है, उसी तरह ये दोनों भी आइसोलेटेड प्लेट है, ठीक है ना। तो इस पर टोटल जो चार्ज है, पक्का बात है कि चार्ज जो है ये हाई पोटेंशियल पे है, ये लो पोटेंशियल पे है, ये 24 वोल्ट पे है ना, और ये 12 वोल्ट पे है। चार्ज फ्लो करना शुरू करेगा तब तक जब तक कि पोटेंशियल सेम ना हो जाए, ठीक है ना। और फाइनली हम मान लेते हैं जो हम लोगों को निकालना है, फाइनली हम मान लेते हैं कि ये पहला वाला जो CAPACITOR है ये दूसरा CAPACITOR है, ठीक है। मान लेते हैं कि इस पर चार्ज आ गया Q1 और इस पर चार्ज आ गया Q2। यही Q1 और Q2 का वैल्यू हम लोगों को निकालना है। अब ये पता नहीं है, प्लस माइनस के चक्कर में यहाँ पे नहीं रहना है, यही तो हम लोगों को निकालना है। इस पर Q1 charge मान लेते हैं, इस पर Q2 charge मान लेते हैं, जो वैल्यू आएगा वहाँ से पता चल जाएगा, ठीक है ना। तो फाइनली हम मान लिए इस पर Q1 charge आ गया, इस पर Q2 charge आ गया, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए अब दो चीज़ है, एक तो कंजर्वेशन ऑफ चार्ज है, चूँकि आइसोलेटेड प्लेट है, चार्ज का जो भी सेपरेशन जो भी रीडिस्ट्रीब्यूशन हुआ सिर्फ ये दो प्लेट के बीच में हुआ है, तो शुरू में जितना चार्ज होगा ये दोनों प्लेट पर मिला के बाद में भी उतना ही चार्ज होना चाहिए। क्लियर बात है। कहने का मतलब है कि from conservation of charge, from conservation of charge F C O C, शॉर्ट में लिख रहा है फ्रॉम कंजर्वेशन ऑफ चार्ज। ध्यान दीजिएगा शुरू में इस पर कितना चार्ज है, ये है 120 प्लस और ये कितना है minus seventy two, minus seventy two. Charge ये स्केलर क्वांटिटी, प्लस है तो प्लस ले लिए, माइनस है तो माइनस वाला दोनों को ऐड कर दिए। क्लियर है। चलिए ये टोटल शुरू में इतना चार्ज था, बाद में टोटल चार्ज कितना हो गया Q one plus Q two, Q one plus Q two. तो यहाँ से आप देख सकते हैं एक इक्वेशन निकल गया Q one plus Q two equals to one twenty minus seventy two, दस में से तो हो गया आठ, सत्या चार, one forty eight, sorry forty eight, only forty eight. ये आपका पहला इक्वेशन हम लोग मान लेते हैं। क्लियर है। चलिए ठीक है, एक ही क्वेश्चन निकल गया। अब भाई तब तक चार्ज का फ्लो हुआ होगा जब तक कि दोनों का पोटेंशियल सेम ना हो जाए। मतलब अगर इसका पोटेंशियल we dash हो गया होगा तो इसका भी पोटेंशियल we dash हो गया होगा, दोनों के अक्रॉस पोटेंशियल सेम है। ठीक है, इसका कैपेसिटेंस, इस पे चार्ज है Q1, इस पे चार्ज Q2 है, इसका कैपेसिटेंस कितना है फाइव माइक्रोफाराड, फाइव माइक्रोफाराड, इसका कैपेसिटेंस कितना है सिक्स माइक्रोफाराड। ठीक है ना, तो ऑल्सो पोटेंशियल चूंकि सेम रहेगा, V1 one equals to V two रहेगा। क्लियर है। तो यहाँ से हम V1 को हम लिख सकते हैं, इस पे चार्ज कितना है, ध्यान दीजिएगा रिलेशन क्या होता है Q equals to C V, तो यहाँ से V equals to क्या होता है Q by C हो जाएगा। मतलब किसी CAPACITOR का जो वोल्टेज होगा वो निकालने के लिए क्या करेंगे, CAPACITOR पे चार्ज कितना है डिवाइडेड बाई that's capacitance. ठीक है, तो इस CAPACITOR पे चार्ज कितना है भाई, तो Q1 है। ठीक है, इसका कैपेसिटेंस कितना है फाइव है। ठीक है, यहाँ पे इस पे चार्ज कितना है Q2 है, इसका कैपेसिटेंस कितना है सिक्स है। वन थिंग। अब सेकंड थिंग, यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए भाई कि ये सब तो माइक्रोफाराड वगैरह में सर डायरेक्ट लिखते जा रहे हैं, आप लिखिए ना, कोई दिक्कत नहीं। माइक्रोफाराड में तो इधर भी आप ten to ten to the power minus six से मल्टीप्लाई कीजिएगा, यहाँ भी मल्टीप्लाई कीजिएगा, दोनों कैंसिल हो जाएगा, again you will get the same relation. Clear है। चलिए यहाँ से अब अगेन ये एक रिलेशन हम लोगों को मिल चुका है क्यू वन क्यू टू में। यहाँ से आप समझ सकते हैं six Q one equals to five Q two, उसको इधर ले आते हैं, मतलब six Q one minus five Q two equals to zero, ये एक दूसरा रिलेशन निकल गया। अभी दोनों को सॉल्व करेंगे तो इसलिए क्यू वन क्यू टू का वैल्यू निकल जाएगा। तो ऐसा करते हैं सॉल्व करने के लिए बाई वन इंटू ये इसको फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं, दोनों को ऐड कर देंगे तो क्यू क्यू टू वाला टर्म कैंसिल हो जाएगा, one into five plus two, ध्यान दीजिएगा। तो ये चीज़ कीजिएगा तो क्यू टू वाला कैंसिल हो जाएगा, ये इधर हो जाएगा वन इंटू फाइव किए हैं, ये हो जाएगा five Q one, five Q one इधर हो जाएगा प्लस सिक्स क्यू वन, ठीक है, इक्वल्स टू, ये तो जीरो है, इसको ऐसे भी कुछ नहीं किए हैं, इसको हम फाइव से मल्टीप्लाई किए हैं तो ये हो गया forty eight into five. Clear है। चलिए ये हो गया आठ पे चालीस, सात पे चार, पंच बीस चार चौबीस, ठीक है। इसीलिए Q1 आपका कितना निकल गया, ये इलेवन है तो टू फोर्टी बाई इलेवन, इसको सॉल्व किए ट्वेंटी वन पॉइंट एट, ध्यान दीजिएगा ये आपका जो वैल्यू होगा twenty one point eight microcoulomb, Q one का वैल्यू निकल गया Q one का वैल्यू निकल गया twenty one point eight microcoulomb, twenty one point eight microcoulomb, ठीक है। तो Q2 का ऐसे माइक्रोकुलम क्यों निकला, क्योंकि ध्यान दीजिएगा ये सारा जो वैल्यू हम लोग लिखे हैं ये माइक्रोकुलम में है, वन ट्वेंटी माइनस सेवेंटी टू, तो यहाँ पे फोर्टी एट माइक्रोकुलम आएगा, and that's why microcoulomb. Clear है। चलिए तो यहाँ से इसीलिए, इसलिए Q2 का वैल्यू हम लोग निकाल लेंगे, क्या होगा 48 पहले वाले से minus Q one, forty eight minus twenty one point eight, this will be sorry twenty six point two microcoulomb. ये आपका Q2 का वैल्यू निकल गया। तो फाइनली दोनों का चार्ज का वैल्यू हम लोग को निकल चुका है स्टूडेंट। अच्छा, इसका नेक्स्ट पार्ट में क्या कर रहा है, और भी एक पार्ट है, find the loss of electrostatic energy during the process, ठीक है। इस प्रोसेस में इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी में कितना लॉस हुआ, भाई कितना लॉस हुआ ये हम लोग निकाल सकते हैं ना। देखिए शुरू में, शुरू में दोनों के पास कितना एनर्जी था तो अलग-अलग एनर्जी निकाल चुके, तो शुरू में टोटल एनर्जी हम लोग यहाँ से निकाल लेंगे, ये दोनों को ऐड कर लेंगे, और बाद में कितना एनर्जी हुआ ये भी हम लोग निकाल सकते हैं। देखिए इसके लिए क्या करेंगे, सिंपल, इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, ऐसा करते हैं, आ, ये तो आप लोग नोट कर लिए, क्यू वन क्यू टू का ये रिलेशन वगैरह आप लोग नोट कर लिए, क्यू वन क्यू टू का वैल्यू का जरूरत पड़ेगा, यहाँ से हम इसको मिटा रहे हैं, ठीक है, ओके। आ, ये यहाँ पे देखते हैं, यहाँ देखिए, यहाँ देखिए, ठीक है, ये हम लोग सॉल्व कर रहे हैं सी पार्ट को, सी पार्ट को सॉल्व कर रहे हैं। तो देखिए बाद में, बाद में दोनों CAPACITOR के पास जो एनर्जी होगा वो टोटल एनर्जी हम एक साथ लिख रहे हैं, यू एफ फाइनल, फाइनल जो एनर्जी होगा। अच्छा यू आई कितना होगा टोटल एनर्जी शुरू में, यू आई, तो यू आई तो भाई ये दोनों को ऐड कर दीजिए ना, one point four four plus zero point four three, ठीक है ना, ये हो जाएगा one point eight seven, one point eight seven आपका इतना मिली जूल एनर्जी शुरू में है दोनों CAPACITOR मिला के, ठीक है। बाद में दोनों CAPACITOR मिला के देखिए हम डायरेक्ट इक्वेशन लिख रहे हैं, half into Q square by C, तो half Q square by C यहाँ पे क्या है, दोनों का चार्ज आप निकाल चुके हैं, ये है इतना, तो twenty one point eight, twenty one point eight into ten to the power minus six, चूँकि वो माइक्रोकुलम में है तो माइनस सिक्स कर दे, Q square by C, C कितना है फाइव माइक्रोफाराड, तो five into ten to the power minus six हो गया, ठीक है, half Q square by C, ये पहले वाले CAPACITOR का एनर्जी निकल गया फाइनली, फाइनली बाद में रीडिस्ट्रीब्यूशन के बाद, प्लस अब दूसरे वाले CAPACITOR का लिख रहे हैं half into Q square by C, दूसरे वाले CAPACITOR पे चार्ज कितना आ चुका है ट्वेंटी सिक्स पॉइंट टू माइक्रोकुलम, तो this will be twenty six point two into ten to the power minus six का स्क्वायर डिवाइडेड बाई इसका कैपेसिटेंस कितना है सिक्स माइक्रोकुलम, तो this will be six into ten to the power minus six. Clear student? Student जब आप इसको सॉल्व कीजिएगा तो स्टूडेंट इसको सॉल्व करने के बाद इसका वैल्यू आ जाता है zero point one zero four milli joule. तो शुरू में टोटल एनर्जी था दोनों CAPACITOR मिला के इतना जूल, बाद में हो इतना मिली जूल, बाद में इतना मिली जूल हो गया, इसीलिए चेंज एनर्जी कितना हो गया, चेंज एनर्जी तो U I minus U F, ठीक है, ये हो गया one point eight seven minus zero point one zero four, ये आपका वन पॉइंट सेवन सेवन के आसपास आ जाता है। This is your final answer. Clear student? C part के लिए डी पार्ट में क्या कह रहा है, डी पार्ट भी है where does this energy go. Obviously यहाँ से आप देख सकते हैं भाई एनर्जी तो आ, आपका क्या हुआ, घटा है, शुरू में ज़्यादा एनर्जी था वन पॉइंट एट सेवन, बाद में एनर्जी घट गया है, तो एनर्जी गया कहाँ, तो यहाँ पे और कोई बैटरी वगैरह कुछ तो है नहीं कि बैटरी पे भाई हमने काम किया या लाइक दिस, ऐसा कुछ तो हुआ नहीं है, यहाँ पर कोई जरिया ही नहीं है। इसका मतलब है कि एनर्जी जो है वो लूज हुआ है हीट के फॉर्म में, तो हीट में गया एनर्जी। क्लियर?